UP में बढ़ते कोरोना संक्रमण पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की बैठक। लखनऊ में बैठक कर रहे हैं इस वक्त CM yogi adityanath. उनकी टीम 11 की बैठक जिसमें अधिकारी शामिल हैं। बैठक में टीम 11 के अधिकारी मौजूद हैं। इस वक्त बैठक चल रही है कोविड को लेकर। मुख्य सचिव, डीजीपी, एसीएस गृह और स्वास्थ्य मौजूद हैं। तो बैठक चल रही है इस वक्त, मुख्य सचिव, डीजीपी, एसीएस गृह और स्वास्थ्य बैठक में मौजूद हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। वाराणसी में कोरोना पर काबू पाने के लिए नगर निगम की अनोखी पहल देखने को मिली और भीड़ पर लगाम लगाने के लिए नगर निगम अब कर वसूलेगा। जी हां, कर वसूला जाएगा, टैक्स वसूला जाएगा। भीड़ को नियंत्रित करने के लिए, काबू पाने के लिए कोरोना से हालात बिगड़ने पर बाजारों में टिकट लग सकता है और हर शख्स के लिए एक शख्स को 5 रुपए का टिकट लेना होगा और 1 घंटे से ज्यादा होने पर 500 रुपए का जुर्माना भी लगेगा। ये एक बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। लखीमपुर खीरी में अचानक आग लगने से गांव के 150 घर जलकर राख हो गए। आग लगने से गांव में हड़कंप मच गया। ग्रामीणों ने फोन करके दमकल विभाग को बुलाया, लेकिन तब तक आग से बड़ा नुकसान हो चुका था। मौके पर राजस्व की टीम भी पहुंची और नुकसान का आकलन किया जा रहा है। थाना भीरा इलाके के देवरिया गांव की यह पूरी घटना है। तो लखीमपुर की तस्वीरें, 150 घर जलकर राख हो गए। प्रयागराज में संतान की लंबी उम्र के लिए श्रद्धालु शीतला अष्टमी का पर्व मना रहे हैं और इस मौके पर प्रयागराज के देवी मंदिरों में महिला श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ी है। महिलाओं ने देवी मां को बासी खाने का भोग लगाकर उनकी पूजा अर्चना की, साथ ही अपने बच्चों की लंबी उम्र की कामना की। इस दौरान देवी मां से श्रद्धालुओं ने कोरोना महामारी से निजात दिलाने के लिए खास प्रार्थना की।
घर परिवार खुशी रहे, कोरोना से मुक्ति मिले सारे संसार को। अभी तो अंदर जाएंगे तो माता के दरबार में पूजा करेंगे, अभी तो लाइन में खड़े हैं।
बहुत अच्छे से की। अपने बच्चे के लिए, परिवार के लिए, मम्मा पापा के लिए और हाँ।